Morning all of you. This is the last class of your chapter subject verb agreement और आज जो है इस चैप्टर का द एंड हो जाएगा। इस क्वेश्चन को देखने के बाद half of the mangoes is good होना चाहिए या आर गुड होना चाहिए, half of the land is cultivated होगा या आर कल्टिवेटेड होगा, most of the teachers is busy होगा या आर बिजी होगा, most of the money is absent होगा या आर अब्सेंट होगा, मिसेल्स इज या are a dangerous disease, a number of boys is oblique are there, the number of boys is oblique are ten. अब ये ए नंबर ऑफ बॉयज़ और द नंबर ऑफ बॉयज़ के बारे में तो बताया गया है। The typing of the letters is oblique are over, the pages of this book is oblique are missing. ठीक है, इसको ध्यान से देखना है और बताना है कि इसमें वर्ब जो है वो कौन सा लगेगा, प्लूरल लगेगा या सिंगुलर लगेगा। दोनों का फर्स्ट दो क्वेश्चन है, दोनों का दोनों हाफ ऑफ के से ही शुरू हुआ है। ठीक है, हाफ ऑफ के, उम, से शुरू हुआ है, लेकिन फर्स्ट वाले में जो है वो प्लूरल काउंटेबल नाउन है और सेकंड वाले में जो है वो अनकाउंटेबल नाउन है। लैंड अनकाउंटेबल है और, उम, जो मैंगोज है वो क्या है, वो प्लूरल काउंटेबल नाउन है। मोस्ट ऑफ जो, फिर उसके बाद मोस्ट ऑफ से दो क्वेश्चन है स्टार्ट होने वाला, लेकिन मोस्ट एक में है टीचर्स आया है, यानी कि वो भी जो है वो प्लूरल काउंटेबल नाउन है, और एक में मनी आया है जो कि अनकाउंटेबल नाउन है। मिसेल्स बीमारी का नाम होता है, चर्चा किए थे हम इसका भी जब हम रूल्स पढ़ा रहे थे। A number of boys, the number of boys का भी चर्चा हुआ है। और ये जो है the typing of the letters is oblique, ये थोड़ा दिमाग लगाना है इसमें कि क्या होना चाहिए, इज होना चाहिए या आर होना चाहिए। अगर इज होगा तो क्यों होगा, ये एकदम बेसिक दिमाग में क्लियर होना चाहिए, और आर होगा तो क्यों होगा। The pages of this book is missing या आर मिसिंग, तो इसमें भी जो है वो वजह तुम्हारे दिमाग में होना चाहिए कि अगर इज हो रहा है तो क्यों हो रहा है और आर हो रहा है तो क्यों हो रहा है। अब इसका सॉल्यूशन देने के बाद, यानी इस वीडियो में जो भी क्वेश्चन आया है इसका सॉल्यूशन देने के बाद सीधे अब हम लोग जो है लिटरेचर पे आ जाएंगे। मीन्स कि अब हम लोग एक एक्सरसाइज लिटरेचर का जो है वो पढ़ेंगे, यानी कि इसके आने वाला जो वीडियो होगा वो इसका सॉल्यूशन लेके आएगा और उसके नेक्स्ट वीडियो में जो है वो हम लोग लिटरेचर पढ़ेंगे। Okay, good day all of you and thank you.